हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ रेडमी की तरफ से दो बहुत ही ज़्यादा अच्छे बजट मोबाइल। एक मोबाइल है रेडमी का 8 जो आपको मिलता है सिर्फ 8000 में, दूसरी तरफ है रेडमी का Note 8 जो आपको मिलता है इससे दो हज़ार रुपये महंगा दस हज़ार में। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या क्या कमियां हैं, क्या क्या अच्छाइयां हैं और आपको इन दोनों मोबाइल्स में से कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। तो अगर आप एक मोबाइल खरीदने की सोच रहे हैं तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं आठ हज़ार में Redmi 8 के साथ आपको क्या क्या मिलता है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले ये मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें लगा हुआ मिलता है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिलते हैं कुछ यूजर मैनुअल, एक मिलता है कवर। दोस्तों इस मोबाइल के साथ आपको कवर अच्छी क्वालिटी में मिलता है, लेकिन डिस्प्ले पे स्क्रीन गार्ड पहले से लगा हुआ नहीं मिलता, ये थोड़ी सी कमी है इसमें। इसके बाद रखा हुआ मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर और एक डेटा केबल। डेटा केबल की लेंथ और क्वालिटी दोनों अच्छी है और अच्छी चीज़ यह है आठ हज़ार में इसके अंदर आपको टाइप सी केबल का सपोर्ट मिलता है। ये एक टाइप सी केबल है जो काफ़ी अच्छी चीज़ है। इसके बाद आपको रखा हुआ मिलता है ये ब्लैक कलर के अंदर चार्जर सिंपल सा। दोस्तों इसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का। ये एक नॉर्मल दस वोल्ट का चार्जर है। हालांकि इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिल जाता है,
तो आप मार्केट से खरीद के एक फास्ट चार्जर इस मोबाइल के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं।
बॉक्स के अंदर बाकी आपको नहीं मिलता क्योंकि इसकी कीमत ही बहुत कम है आठ हज़ार रुपये। अब ये सारा सामान आपको मिलता है सिर्फ आठ हज़ार में Redmi 8 के साथ। चलिए देखते हैं अगर आप दो हज़ार रुपये और ज़्यादा खर्च करते हैं तो Redmi के Note 8 के साथ आपको क्या क्या मिलता है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं Note 8 को, इसमें भी सबसे पहले रखा हुआ मिलता है ये मिनी बॉक्स ही, जिसमें उसी तरीके से पीछे की तरफ लगा हुआ मिलता है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिलते हैं कुछ यूजर मैनुअल, एक मिलता है कवर। दोस्तों इस मोबाइल के डिस्प्ले पे भी आपको स्क्रीन गार्ड पहले से लगा हुआ नहीं मिलता, वो आपको अलग से ही खरीदना पड़ेगा। इसके बाद रखा हुआ मिलता है मोबाइल। मेरे पास ये व्हाइट कलर में है, इसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको रखी हुई मिलती है वैसी ही डेटा केबल, ये भी एक टाइप सी केबल है, तो ये दोनों में खूबी है। इसके बाद आपको रखा हुआ मिलता है एक चार्जर। अब अच्छी चीज़ यह है दोस्तों इस मोबाइल के साथ आपको एक 18 वाट का फास्ट चार्जर दिया गया है। तो फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट तो आपको दोनों ही मोबाइल्स के अंदर मिलता है, लेकिन एक फास्ट चार्जर रेडमी के Note 8 के साथ आपको बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो ये सारा सामान आपको मिलता है दस हज़ार में रेडमी के Note 8 के बॉक्स के अंदर। देखा जाए तो वैसे तो दोनों ही मोबाइल्स के साथ आपको बिल्कुल एक जैसा ही सामान मिलता है, बस Note 8 की कीमत दो हज़ार रुपये ज़्यादा है तो इसके अंदर आपको फास्ट चार्जर मिल जाता है, Redmi 8 के साथ नहीं मिलता। तो इस चीज़ में देखा जाए तो दोनों मोबाइल्स अपनी अपनी जगह बहुत अच्छे हैं, दोनों मोबाइल्स के साथ आपको काफ़ी बढ़िया ही सामान मिलता है। चलिए बात कर लेते हैं अब डिज़ाइन के बारे में। तो Redmi 8 है मेरे पास रेड कलर में, आप देख सकते हैं रेड कलर में ये मोबाइल बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लग रहा है, लेकिन इस मोबाइल के अंदर आपको ग्लास लुक नहीं मिलता, इसमें प्लास्टिक बैक पैनल है, जिस वजह से आपको स्क्रैचेस की प्रॉब्लम देखने को मिलती है बैक पैनल पर बहुत ज़्यादा। वहीं दूसरी तरफ Redmi के Note 8 में आपको ग्लास लुक मिलता है, इसमें आपको पीछे की तरफ गोरिल्ला ग्लास भी लगा हुआ मिलता है, तो इस पर आपको स्क्रैचेस की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती। हालांकि देखने में Redmi 8 का ही डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लग रहा है रेड कलर में, लेकिन क्वालिटी बहुत ज़्यादा मैटर करती है, तो डिज़ाइन के अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया Redmi का Note 8 मिलता है। बात करें कैमरे के बारे में, Redmi 8 में आपको पीछे दो कैमरे मिलते हैं बारह प्लस दो, और इसमें आपको फ्रंट कैमरा मिलता है आठ मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इस मोबाइल में आपको रेट के हिसाब से काफ़ी अच्छी मिलती है। इसके अलावा Redmi की ब्रांडिंग आपको बीच में मिलती है, उस तरफ अगर आप गौर से देखेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा स्क्रैचेस देखने को मिलेंगे। ये मेरे मोबाइल पे स्क्रैचेस बहुत ज़्यादा जल्दी आ गए क्योंकि इसमें आपको ग्लास लुक नहीं मिलता।
Redmi के Note 8 में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, अड़तालीस प्लस आठ प्लस दो प्लस दो, और इसके अंदर आपको फ्रंट कैमरा मिलता है तेरह मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको ज़्यादा अच्छी मिलती है Redmi के Note 8 के अंदर। इसके अंदर आपको मैक्रो लेंस भी दिया गया है और कैमरे की परफॉर्मेंस आपको इसी मोबाइल के अंदर ज़्यादा अच्छी मिलती है, फ्रंट कैमरे में भी, बैक कैमरे के अंदर भी। तो कैमरे में Redmi Note 8 ज़्यादा अच्छा है। दोनों ही मोबाइल्स में आपको बैक पैनल पर फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है। आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन इन दोनों मोबाइल्स का। देखने में तो Redmi 8 ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है, लेकिन जो क्वालिटी है वो Redmi Note 8 के डिज़ाइन की ज़्यादा बढ़िया है। इसके अलावा बात करें इन दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले के बारे में तो Redmi 8 के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ मिलता है 6.22 इंचेस का और Note 8 के अंदर आपको डिस्प्ले मिलती है 6.3 इंचेस की। डिस्प्ले साइज़ के अंदर आपको हल्का सा बड़ा मिलता है Redmi का Note 8, बाकी डिस्प्ले साइज़ के अंदर हल्का सा ही फ़र्क है, ज़्यादा खास फ़र्क नहीं है। बात करें इन दोनों मोबाइल्स के यूज़र इंटरफेस के बारे में तो दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स चलाने में आपको बिल्कुल एक जैसे ही मिलते हैं। आपको होम स्क्रीन पे ही सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं, अंदर से ज़्यादा खास फर्क आपको देखने को नहीं मिलता मोबाइल के यूज़ करने में। बाकी दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको नॉच वाली डिस्प्ले दी गई है। नॉच भी दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले में आपको बिल्कुल एक जैसी मिलती है। Redmi के 8 में आपको एच डी प्लस डिस्प्ले मिलती है और Note 8 के अंदर आपको full H D plus display दी गई है। तो डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो आपको ज़्यादा अच्छी मिलती है Note 8 के अंदर। बाकी दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले में आपको करीब से दिखा देता हूँ। दोनों में कलर्स के अंदर आप फ़र्क देख सकते हैं। डिस्प्ले के अंदर जो आपको एजिस बेजल्स मिलते हैं वो हल्के से और कम मिलते हैं Note 8 की डिस्प्ले में। तो डिस्प्ले साइज़ के अंदर भी, डिस्प्ले की क्वालिटी के अंदर भी और डिस्प्ले के डिज़ाइन में भी आपको Redmi का Note 8 ज़्यादा अच्छा मिलता है Redmi 8 से। इस चीज़ में Note 8 ज़्यादा अच्छा है। लेफ्ट साइड पर आप देखेंगे दोनों मोबाइल्स में आपको सिम की ट्रे दी गई है। Note 8 का डिज़ाइन साइडों से आपको सिल्वर कलर में मिलता है, जो ज़्यादा अच्छा लगता है Redmi 8 से। इसके अलावा Redmi के 8 के अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं और Note 8 के अंदर भी आपको ये खूबी मिलती है। इसके अंदर भी आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। तो इस चीज़ में दोनों अच्छे हैं। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो बिल्कुल सेम जगह पे दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है। राइट साइड से आप देखेंगे ऊपर की तरफ वॉल्यूम के बटन्स, उसी की ठीक नीचे पावर के बटन्स। ऊपर की तरफ आपको दोनों मोबाइल्स में I R blaster भी मिलता है, जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है। तो टीवी वगैरह आप दोनों ही मोबाइल से चला सकते हैं, ये दोनों में खूबी है। इन दोनों ही मोबाइल्स में आपको मिलती है चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। Redmi 8 के अंदर आपको चौंसठ जी बी में से मिलती है इक्यावन जी बी के आसपास और Note 8 के अंदर मिलती है पचास जी बी के आसपास। तो तकरीबन एक डेढ़ जी बी आपको ज़्यादा मिलती है Redmi 8 के अंदर Note 8 से। इस चीज़ में Redmi 8 ज़्यादा अच्छा है। इसके अलावा इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है, एंड्रॉइड पाई। इस चीज़ में दोनों अच्छे हैं। रिसेंट एप्लीकेशन की विंडोज़ आप देख सकते हैं, दोनों ही मोबाइल्स में थोड़ी छोटी विंडोज़ मिलती हैं, तो ये दोनों में कमी है। बात करें इन दोनों मोबाइल्स की बैटरी के बारे में तो Redmi 8 के अंदर आपको बैटरी मिलती है पाँच हज़ार एम एच की, Note 8 के अंदर आपको बैटरी मिलती है चार हज़ार एम एच की। वैसे तो दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी के अंदर दोनों अच्छे हैं, लेकिन और भी ज़्यादा अच्छा मिलता है आपको Redmi 8 के अंदर। बैटरी में Redmi 8 और ज़्यादा अच्छा है। बात करें प्रोसेसर के बारे में तो Redmi 8 के अंदर आपको मिलता है स्नैपड्रैगन का 439 प्रोसेसर और Redmi Note 8 में आपको मिलता है स्नैपड्रैगन का 665 प्रोसेसर। प्रोसेसर के अंदर कोई कंपटीशन ही नहीं है, आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर मिलता है Redmi के Note 8 में Redmi 8 से। प्रोसेसर में Redmi Note 8 ज़्यादा बढ़िया है।
तो ये सारी खूबियाँ और कमियाँ आपको मिलती हैं इन दोनों मोबाइल्स में। चलिए बात कर लेते हैं अब सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों मोबाइल्स में से कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। तो सबसे पहले मैटर ये करता है कि जो आपकी मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस मोबाइल के अंदर ज़्यादा अच्छी है। तो देखिए, अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा, आपको कैमरा अच्छा चाहिए तो आप रेडमी का नोट 8 लीजिएगा, ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा इन दोनों मोबाइल्स में। बाकी अगर आपकी मेन ज़रूरत है मोबाइल के डिज़ाइन की, तो डिज़ाइन में देखने में तो आपको रेडमी का 8 ही ज़्यादा अच्छा मिलता है, लेकिन क्वालिटी ज़्यादा मैटर करती है, जो कि नोट 8 की ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि इसके अंदर आपको बैक पैनल पर गोरिल्ला ग्लास लगा हुआ मिलता है। तो अच्छे डिज़ाइन के लिए भी आप रेडमी का नोट 8 लीजिएगा। बाकी अगर आपकी मेन ज़रूरत है मोबाइल के प्रोसेसर की, तो प्रोसेसर के अंदर भी आपको नोट 8 ही ज़्यादा अच्छा मिलता है, आप नोट 8 ही लीजिएगा। इसके अलावा अगर आपकी मेन ज़रूरत है मोबाइल की डिस्प्ले की, तो डिस्प्ले साइज़ तो दोनों में लगभग बराबर ही है, लेकिन डिस्प्ले की जो क्वालिटी है, जो कलर्स हैं, वो आपको नोट 8 के अंदर ज़्यादा अच्छे मिलते हैं। तो अच्छे डिस्प्ले के लिए भी आप नोट 8 लीजिएगा। बाकी अगर आपकी मेन ज़रूरत है मोबाइल की बैटरी की, तो देखिए बैटरी में वैसे तो दोनों ही मोबाइल्स अच्छे हैं, आप दोनों में से कोई सा भी खरीद सकते हैं, लेकिन आपको थोड़ा और बढ़िया मिल जाता है रेडमी का 8 बैटरी के लिए। आप Redmi 8 ले सकते हैं, बस यही कमी है इस मोबाइल के साथ आपको फास्ट चार्जर नहीं मिलता, Redmi Note 8 के साथ मिलता है, क्योंकि इसकी कीमत दो हज़ार रुपये ज़्यादा है। अब हर एक चीज़ के हिसाब से देखा जाए तो हर चीज़ के अंदर आपको रेडमी का नोट 8 ही ज़्यादा बढ़िया मिलता है। इसके अंदर आपको कैमरा ज़्यादा अच्छा मिलता है, दूसरा इसके अंदर आपको डिस्प्ले अच्छी मिलती है, तीसरा इसका डिज़ाइन अच्छा है, चौथा इसका प्रोसेसर बहुत बढ़िया है, पांचवा इसके अंदर आपको फास्ट चार्जर दिया गया है। हर एक चीज़ के हिसाब से देखा जाए तो आपको रेडमी का नोट 8 ही ज़्यादा अच्छा मिलता है। तो मैं आपसे कहूँगा अगर आप आठ हज़ार रुपये में रेडमी का 8 लेने की सोच रहे हैं तो दो हज़ार रुपये अपने बजट में बढ़ा के आप दस हज़ार में रेडमी का नोट 8 ही लीजिएगा, ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब आप मुझे बताइएगा कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा। ये चीज़ आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे Redmi Note 8 ही ज़्यादा अच्छा लगा, आप मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल को जो ये नीचे लाल कलर का बटन है इसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ ये घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नई अनबॉक्सिंग और कंपैरिजन की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। और दोस्तों अगर आप इन दोनों में से किसी का भी कंपेरिजन देखना चाहते हैं किसी और मोबाइल के साथ, तो वो चीज़ भी नीचे कमेंट करके बताइएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा उस वीडियो को जल्दी आपके लिए लेकर आने की। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।